आप देख रहे हैं अपना बोश्पूरी वन चनल जहां पर आप फिल्म समंधित जानकारी जो है आपको मिलती है तो आज जो है मैं जाने वाला हूँ लाल बाग के राजा का धर्सन करने फिलाल मुंबई में तीन दिन से बारी सो रही है इसके वज़े से मैं कहीं नहीं जा पा है फिर लाल बाग के धर्सन करने के लिए पहुचूंगा है यह है नाल बाग गलेस गल्ली की जो गनपती की जो पंडाल है बहुत ही खूप सुरत है अगर में बहुत ही तगड़ी बारी सो रही है पिछले तीन दिनों से जो मैं बता रहा हूं आपको और आचानक से बारीस पड़ रही है यह पूरा आगे का नजारा जो आप दिखाई दे रहा है यहां से लोग इंक्री करते हैं और जो है अंदर की तरफ जाते हैं और यह पूरा यहां पर जो यह लाइटिंग बहुत ही तरह से की गई है और सबसे खास बात है कि शुरच्छा के लिए यहां पर जितने भी पुलिस वाले वह तैनाज किये गए हैं तो बहुत ही अच्छी सुविधा है यहां पर ताकि किसी प्रकार की कोई अनुमोरी नहों इसलिए बहु अच्छी नहीं हो जब भी आप आए तो आपको टेंशन नहीं होगा बिनकुल हम लोग आ चुके हैं यहां पर और अरभी मेरे condemned सामने जो है वह गए की परतिमा है लाश्याकार वहां कि यहां पर पहुंच गए क्योंकि मुंबई में पिछले तीन चार दिनों से बहुत ही भारी बारिस हो रही थी इसके वज़र से कई लोग यहां नहीं पहुंच पाए लेकिन जैसे ही बारिस थोड़ी कम हुई तो बप्पा के दर्बार में कई सारे लोग आना शुरू हो गए मैं थोड़ा सा आपको दिखा दूँ नीचे की चीजे यह जो आप देख रहे हैं इस साइड से लाइन है और साफ आप यह देख रहे हैं कि किस तरह से जो है बहुत सारे लोग यहां पर दर्शन करने पहुंच रहे हैं एक बात और है यहां की खास यह है कि यहां पर आम जन यहां आने का चाहे उसमें सिनिक लाकार हो या उद्योग पती हो वो यहां पर जरूर आते हैं एक बार जरूर यहां पर बप्पा के जो है पैरो को यानि बप्पा के चरण को इस पर्स करते हैं उन्हें माथे से लगाते हैं ताकि उनकी मनोकामना पूरी हो एक बात और बताओ कि इस बार जो है मुख्य आकर्षन का केंद्र है चंद्रयान जी हां चंद्रयान-टू की आकर्षन का केंद्र है जैसे कि आप जो यहां पर देख रहे हैं स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा और यहां भी दिखाई दे रहा होगा कि इस तरह से चंद्रियान टू की सफलता की कामला करते हुए और उसका जो एक जो छलकी है वो यहां पर दिखाई दे रही है बहुत ही खूबसूरत प्रतिमा के साथ साथ जो है खूबसूरत यहां का डिजाइन और नजारा भी है हुआ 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 है हुआ हुआ है हुआ हुआ है यहां पर हमेसा आते रहते हैं और यहां पर जैसे कि मैंने भी कुछ मांगा था और यहां पर मेरी वी बनुकामना पूरी हुए इसलिए मैं यहां पर आया हूँ और यहां पर देखें पर यहां पर देखें सबसे चोटी जो है जोटी कैमरामेन दिखाना चाहता हूं आपको इदे के चोटी कैमरामेन अब यह को मुझे लगता है कि बोपा का जो है विलकुल एक चीज वह कवर कर रहे हैं और सबसे चोटी हैसे में क्योंकि कैमरामेन के मैंने अब तक जितने देखा है उसमें इतनी चोटी कैमरामें नहीं देखा है तो सबस्ट छोटी कैमरामेन यहां कि लाल बाग की अब तक की जाने वाली यह है मैं नाम पूछ रहता है तो भूल जाएंगे हमनों नाम का बटाएंगे हैं यहां पर अनिन्या को मैंने दिखाया आपको और भविश में मुझे लगता है कि बहुत अच्छी कै सब्सक्राइब कीजिएगा तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो तब तक के लिए बाएंगे कि लगके लगके खीम को रूंछाेन आपको अच्छी